परम सतकार्यों सासंगे जी सारे आपनी रसना पवित्तर करिये ते आखिये तानसीरी साथगुरू प्रताप सिंग जी तानसीरी साथगुरू जगजी सिंग जी तानसीरी साथगुरू उदे सिंग जी सासंगत जी असी कुछ दिना तो सेट पजनीक सिंग जी द्वारा दसी होई साखियां सुन रहे हैं ते आज वी ओना द्वारा दसी होई साखिय है कि सुन्दर नगर सुकेत दे चार बजार हुन्द सन इक दा नाम पोजपूर सी दुझे बजार दा नाम चत्रोखडी सी जित्थे राजा वी रहन्दा हुन्द सी ओथे योजदे महल सन तीसरे बजार दा नाम पुंग है ते चौथे बजार दा नाम पुराना बजार कार के है ए बजार पोजपूर दे नाल ही सी ते ओना दिना वीची ही सच्चे पाशाजीरी किरपा नाल कुझ कार नामतारियां दे सुकेत आगे होई सन ते कुझ कार मंडी आगे होई सन ए हिंडोस्तान ते पाकिस्तान बढ़न तो पहला दिगाल है जिठे असा जमीन लेके मकान बनाया सी ओ मकान सुक देव वाटिका दे पास जिठे होण चील बनी होई है जडित अनुकाल दस्सी सीगी पूरी साखी ओथे सीगी ते ओथो पुराणा बजार नेड़ ही सी ओसनू रस्ता सुक देव वाटिका दे कोलो ही होके जंगल विच्चो लांग दासी ते बाकी बजारा नालो नेड़े पैन दासी ओस पुराणे बजार वीच सरदार कपूर सिंग जी जो मेरे पन ओई सन ते मेरी वड़ी पैन सोमा वती दे कारवाले सन ओर एंदे उन्दे सन एक दिन साड़े पीता जी पैना पैन सोमा नु मीलन वास्ते उस जंगल दे रस्ते सुख देव वाटी का कोलो होके जारे सन थोड़ी दूर अग्ये उस जंगल वीचो सामने एक वड़ा सारा शेर आ गया जिसनों वेके पिता जी डार गये ते ओथे ही खड़े हो गये अग्ये नहीं गये ते शेर भी ओथे खड़ा हो गया एं वेके पिता जी सार्गु पठाप सिंग जी चर्णावी चरदास किती ते वापस मुड़ पै ते अग्यों शेर भी ओथे अग्ये नहीं आया ते वापस जंगल वाल चला गया एं वारता पिता जी ने सानु कारा आके दसी ते क्या कि सचे पाश्या जी ने मेरे ते आज बड़ी किरपा क किती है ते उन्हाने मेरी रक्षा किती है कि सासंगे जी सेट पजनीक सिंग जी एक होर वारता दस्दिहन कि एक वार्दी गाल है कि तकरीबन सन चाली दिगाल है यानी सन उन्निस सो चाली दिगाल है कि सच्चे पाश्या सागुपर्टाब सिंग जी ने कुल्लू जाना सी ओ वाया उन्ना ते जाहु वल्लो सुकेत आये ते राध साड़ेकारी ठैरे सन स्वेरे उत्थो वाया मंडी होके कुल्लू जाना सी उस वक्त सुकेत तो मंडी ओन वास्ते नेरचोक वाला रस्ता नहीं सी हुन्दा ते कचियां सड़का सन ना ही खड़ा उपर पक्के पूल बने हुन्दे सन उस वक्त राज याने खड़ा उपरो लंगन वास्ते श्तीरियां पाहियां हुन्दिया सन ते रस्ता वी सुकेत तो स साई खाडते अगों रतिवी खाडते अगों रतिवी खाडतों होके जայ दासी जिस वेले स्वेडरे सची पाष जी मंडीवाल तूरन लगये सी उस वेले पिता जी थोड़ी दूर तक विध्या करण वास्ते साइकिल थे चाल पे. सच्चे पाश्चा जी गड़ी ते पीता जी साइकल ते चाल पए चाल दे चाल दे जडो साई खाड को लागे यानि कि जो सुन्दनगर दे करीबन 5 किलो मेटर सी सचेपाशा जीने पीताजी नुक्या के सेड़ जी तुसी सानुविद्या कार्दे कार्दे बौहत दूर आगे हो हुन तुसी वापस चले जाओ अगो पीताजी अर्ज किती कि सचेपाशा जी मेरा अजे वापस जारनुँ जी नहीं करदा ते मेरा अजे आप दे साथ जानवास ते ही जी करदा है सच्चे पाशा जी गड़ी ते पीता जी साइकिल ते चल्दे चल्दे रत्ती खाड को लागे जो करीबन सुके तो आट किलोमेटर सी ते पाँच के फिर सच्चे पाशा जी उकम किता कि सेट जी हुन तुसी वापस जाओ फिर पीता जी कहन लगे कि सच्चे पाशा जी मेरा आप दे पासो जाननू दिल नहीं करदा ते चल्दे चल्दे मंडी पाँच गए अगो सच्चे पाश्य जी ने कुल्लू जाना सी ते सच्चे पाश्य जी कहन लगे कि सेड जी आप साइकिल ते एड़ी दूर आगे हो हून तुसी वापस चले जाओ पीता जी बेनती किती कि सच्चे पाशा मेरा आप जी पासू निखड़न नू जी ही नहीं करदा प्या मैं आप जी दे साथ ही कुल्लू जावांगा साइकिल दे ते ओथों कुल्लू वाल चाल पे जित्थे दर्याद किनारे गुर्द्वारा ओंदा है ओ ते सच्चे पाशा जी खड़े हो गए ते पीता जी वी नाल संद ते सच्चे पाशा जी पीता जी नू हुकम किता कि सेट जी सुने है कि ते गुर्द्वारे संट मोहन सिंग जी आए होए हन तुसी जाके पता करो कि संत जी आय हुए हन के नहीं जिस संत जी आय होन ता तुसी मेरे वल्लो कै देना कि सादेनल कुल्लू चलन पीता जी उपर गुर्द्वारे गए उस वक्त गुर्द्वारा सडक तो थोड़ा उपर चाढ किसी ते उपर चड़न वास्ते पॉडियां बनियां हो यह सन जो हुणवी हैं जिस वेले पिता जी उपर गुर्द्वारे गए ते वेख्या की संत जी बैठे होए हैं ते नाल संत तेजा सिंग जी लंगर बना रहे हैं पिता जी संत मोन सिंग जी दे चर्नावी चर्ज किती था अगो सं जी ने बेंती किती कि सेट जी सचे पाशा जी नू अर्ज करो कि सचे पाशा जी लंगर बान रहे हैं जो खुखम ओवे ते लंगर चाक के आईए के पहलो ही आजाईए अगो सचे पाशा जी उकम किता के ओना नू कह आवो कि लंगर चाक के याओन पीता जी उपर जाके सचे पाशा जी नाल कुलू आल जाल पे जानदे जानदे जदू सचे पाशा जी मोहल पहुंच गे जो कुलू तो तीम किलोमेटर पहला आजानदा है ता की वेक दे हन के संट मोहन सिंग जी नाल संट उजागर सिंग जी ते संट तेजा सिंग जी मोड़ आते चोले चुके होई हैं ते अग्गे तूरे जानदे हैं पीता जी है वेक के बड़े हरान होई कि असी ते इना नू लंगर बना अन्यावनी चाड़ के आए हां ये लंगर छाक के ते पैदल चाल के साड़े तो अग्गे आगे हैं जो के असी साइकिल ते सचे पाशा जी गड़ी ते आए हां ए पैदल भी साड़े तो पहला पहुंच गए हैं सो जिस वेले पीटा जी रैय और शचे पाशा जी अगगे किती ता सचे पाशा जी अग़ो केल लगे कि सेड़ जी ए ही ते आपनू वखाणी सी कि लोक केन्दे हन कि गुर्णानेक दीव जी पौन दी स्वारी आम देहसन ते मैं आपनू दसना सी मेरे सिक्वी पॉंडी स्वारी आम दे हन। जिस वक्त सचे पाशा जी ते पीता जी कुल्लू पॉंच गए ताप पीता जीनू याद आ गया कि मेरी तकाल अमरीच सर तरीक है जित्थे मेरा जाना बड़ा जुरूरी सी ते हुण की होवेगा सोचा जपैगे अमरी सर जानवास ते कट्टो काट दो दिन लग दे हन हुण तरीक ता की बनेगा सो ए दिल वीच आंदिया ही आंदिया ही पीता जी रा चेरा बड़ा ही उदास हो गया फीकर पैगया सोचन लाग पै जिस वेले सचे पाशा जी वेक्या की हुण तक सेट जी बड़े खुश सन ते हुण एकदम ही चूप जैसे हो गया हन ते चेरा भी मुर्जा आगया है सचे पाशा जी ने पीता जी नो पुछया की सेट जी की होया है तूसी एकदम ही चूप हो गया हो फीकर वीच बैगे हो ए सुनके पीता जी चर्णवी चर्ज कीती कि सच्चे पाश्या जी मेंनू हूने आदाया है कि मेरी ते स्वेरे अमरी सर तरीक है जिस वीच मेरा जाना बड़ा जिरूरी सी मैं हून स्वेरे अमरी सर पहुंच नहीं सकदा तरीक दा पता नहीं की बनेगा अगो सच्चे पाश्चा सी सागुपतात सिंग जी एग आल सुनके आख लगे किसेट जी फीकर ना करो तुसे मेरे नाल एनना प्यार किता है साइकल दे सुकेत तो चालके कुल्लू आ गए हो ते मैं तो अडवासते कुछ नहीं करांगा तुसे बिलकुल फीकर ना करो सब ठीक हो जावेगा सच्चे पाश्चा जी राये बचन सुनके पीता जी खुश हो गए ते कैल लगे सच्चे पाश्चा जी उण में नू बिलकुल फीकर नहीं है आप दे किरपा नाल सब कुछ ठीक हो जावेगा सो कुल्लू तो ओके सच्चे पाश्चा जी वापस चले गए ते पीता जी वापस मंडी हुंदे होए सुन्दर नगर यानी सुकेत पहुंच गए कुछ दिना बाद पीता जी ने वकील नू चिठी लिखके वकील साहेब पता देना के तरीक दा की बणया है अगों वकील दी चिठी आई कि सरदार जी तुसी में नू मठ्याई खौन दिब जा है पुछने की तरीक दा wannorship आपते तुसी तरीकते आके तरीक पुगती है ने आंपी तुसी तरीकते आके तरीक पुगती है तैय जाजने आपने हाख विची फैसला देटा है ती पीता जी ये वकील साच्चछींन शाहाई किह सब्भा를 पॉसे जी नहीं होई है क्योंकि हसी ते ओदो कुल्लू सां ते ओती सच्चे पाशा जी अगे अर्ज किती सी अग्गो सच्चे पाशा जी हुकम किता सी सेट जी कोई फिकर ना करो सब ठीक हो जाएगा सो एथो एपरतीत हुंदा है कि सच्चे पाशा जी आप ही मेरा रूपतार के तरीक ते गए होणगे ते अग्गो जाजने हाक वीच फैसला किता है सो एजो कौतक वर्त्या है एमें साजगुर्ज जग्जी सिंग जी दे चर्ना वीच वी अर्ज किता सी पर मेरे पासो ऐब बड़ी वड़ी पूल होई है कि ओवकील वाली चिठी मेरे पासो साम भी नहीं गई सच्चे पाशा सागुर्ज जग्जी सिंग जी वी हुकम किता कि सेट जी ओवकील वाली चिठी जरूर्त उसी साम के रखनी सी सुच्चे पाश्चा जी साड़े ते बणियाई भक्षिशा करदे आये हन सारे आकले ये तानसीरी साथ गुरु पर्टाप सिंग जी तानसीरी साथ गुरु जगजीत सिंग जी